हेलो हाय नमस्ते welcome back to my channel again. और आज हम पढ़ने जा रहे हैं, आज बेसिकली आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Indian Geography. सो, हमारा आज का टॉपिक है नेचुरल vegetation of India. ठीक है, अब देखिए हम नेचुरल vegetation of India में क्या क्या पढ़ेंगे। अलग अलग टाइप्स पढ़ेंगे ऑफ फॉरेस्ट और अलग अलग जितने भी फॉरेस्ट हैं उनके पढ़ेंगे climatic conditions, characteristics, distributions, timber and benefits. पहला हम पढ़ेंगे ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट और जिसको हम रेन फॉरेस्ट भी कहते हैं। दूसरा हम पढ़ेंगे ट्रॉपिकल सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट। तीसरा पढ़ेंगे हम ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट। चौथा पढ़ेंगे ड्राई ट्रॉपिकल फॉरेस्ट। पांचवा है tropical dry deciduous forest. Sixth है tropical thorn forest, sub tropical broad leaved hill forest, sub tropical moist pine forest, mountain wet temperate forest, Himalayan moist temperate forest. ठीक है, समझ में आ रहे हैं ना आपको टर्म्स? अभी और डिटेल्स में पढ़ेंगे, आप नाम एक बार देख लीजिए खाली, आपको अभी याद करने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद इसी लेक्चर में आपको पूरा याद करवा दूँगी। इलेवन है हमारा, देखते हैं हिमालयन ड्राई टेम्परेट फॉरेस्ट। और हमारा लास्ट जो रहेगा वो रहेगा एल्पाइन फॉरेस्ट। ठीक है, सो हम स्टार्ट करते हैं हमारा Indian Geography का पहला लेक्चर जो कि है नेचुरल vegetation of India. तो सबसे पहले देखते हैं कि वेजिटेशन क्या होता है। Climate, soil and topography are the major factors that influence natural vegetation of a place, right? The main climatic factors are rainfall and temperature. जो मेन क्लाइमेटिक जो फैक्टर्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक होता है रेनफॉल और फिर होता है टेम्परेट। वेजिटेशन में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है क्लाइमेट की। क्लाइमेट में क्या इंपॉर्टेंट होता है, रेनफॉल, और रेनफॉल में टेम्परेचर। ठीक है, क्योंकि जहाँ ज़्यादा रेनफॉल होगा वो एरिया टेम्परेचर ज़्यादा हो रहा होगा, क्योंकि ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है। ठीक है, एटमॉस्फेयर में। The amount of annual rainfall has a great bearing on the type of vegetation. ठीक है, अब हम ये देख लेते हैं, थोड़ा टेम्परेचर के बारे में देख लेते हैं, रेनफॉल के बारे में देख लेते हैं और वेजिटेशन के बारे में। अच्छा, मैंने इस लेक्चर में एक न्यू थिंग किया है कि हमेशा मैं नोट से पढ़ाती थी, राइट? अब मैं नोट से नहीं पढ़ाऊँगी, अब मैं सिर्फ points like conditions, climatic condition, characteristic, distribution, timber, benefits, ये आप हर ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में जब टॉपिक आएगा ये चारों आप पॉइंट लिखिए और इसके अंदर जो जो मैं बोल रही हूँ वो आप खुद से नोट्स बनाइए ताकि उससे आपको ज़्यादा हेल्प मिलेगी, राइट? ओके, सो मैं एक बार फिर से बोल देती हूँ, आप जस्ट नोट बनाइए, ठीक है? Just jot it down. Climate, soil and topography are the major factors that influence natural vegetation of a place. The main climatic factors are rainfall and temperature. The amount of annual rainfall has a great bearing on the type of vegetation, right? जितनी एनुअल रेनफॉल होगी उतने ही अमाउंट में और डिफरेंट टाइप ऑफ हमको वेजिटेशन देखने को मिलेंगे।
Temperature is the major factor in the Himalayas and other hilly regions, right? With an elevation of a more than 900 meters, right? As the temperature falls with altitude in the Himalaya region, the vegetal cover changes with the altitude from a tropical to subtropical, ठीक है, tropical to subtropical temperature and finally alpine, right? The soil, थोड़ा सा सॉइल की बात कर लेते हैं, ये भी बहुत मेजर फैक्टर है वेजिटेशन में। The soil is an equally determining factor in a few regions. Mangrove forest, swamp forest जो होते हैं इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है soil. Are the some of the examples where the soil is the main major factor. ठीक है, तो ये कुछ थोड़ा सा हमने पढ़ा वेजिटेशन के बारे में, जिससे, जिसमें हमने देखा टोपोग्राफी, सॉइल, क्लाइमेट, क्लाइमेट में रेनफॉल और टेम्परेचर, राइट। अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा टोपोग्राफी के बारे में थोड़ा और बता देती हूँ मैं। Topography is responsible for a certain minor types, that is alpine flora और tidal forest etcetera. Classification of natural vegetation of the India is primarily based on the spatial and annual variation in rainfall. Classification जो इंडिया का नेचुरल वेजिटेशन है, जो क्लासिफिकेशन क्लासीफाई जिसमें किया हुआ है, वो किस पे बेस्ड है? वो प्राइमरी बेस्ड है स्पेशियल स्पेस पे, लैंड स्पेस पे और एनुअल वेरिएशन इन लैंड पे। मतलब अलग-अलग जगह हम देखते हैं भारत में अलग-अलग जगह की जगह है, बहुत डाइवर्सिटी है इंडिया में, राइट। सो सॉइल की डाइवर्सिटी है, लैंड की डाइवर्सिटी है, और जहाँ जहाँ टेम्परेचर और रेनफॉल जैसे जैसे चेंज होता है हमको अलग-अलग टाइप के वेजिटेशन मिलते हैं इंडिया में, right. Temperature, soil and topography are also very considered in this, right. Uh, India's vegetation can be divided into 5 main types and 16 subtypes. ठीक है, अब हम जैसे कुछ मैं एग्जांपल दे देती हूँ कि टोटल एरिया के अगर हम देखें तो tropical moist deciduous 37% है, tropical dry deciduous 28% of total area है, ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन 8 है, 8 सब ट्रॉपिकल है, मॉइस्ट हिल 6% ऑफ एरिया है, ट्रॉपिकल सेमी एवरग्रीन है 4% ऑफ द टोटल एरिया। ठीक है, सो सबसे ज़्यादा ट्रॉपिकल एरिया जो है, जो फॉरेस्ट का सबसे ज़्यादा एरिया है टाइप ऑफ इंडिया, वो सबसे ज़्यादा कितना परसेंट टोटल एरिया किस चीज़ का है, ये क्वेश्चन में आ रखा है और ये क्वेश्चन आ भी सकता है, जो कि सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसने ले रखा है टोटल एरिया का, tropical moist deciduous and tropical dry deciduous. ठीक है, tropical moist and dry deciduous forest ने ले रखा है सबसे ज़्यादा टोटल परसेंट ऑफ एरिया। ठीक है, that is 37 plus 28% करके देख लेना। ओके, तो अब हम आगे बढ़ते हैं और हमारा पहला टाइप लेते हैं ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट। ठीक है, अब सबके देखिए, पहला क्या है ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट और रेन फॉरेस्ट। इसमें आप ये चार पॉइंट बना लीजिए और मैं जैसे जैसे बताते जाऊँगी आप उसमें वो लाइक फिल आउट करते जाइएगा, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स होता है ना, आप पॉइंट डाल लीजिए, क्लाइमेटिक कंडीशंस क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स के, डिस्ट्रीब्यूशन, टिम्बर बेनिफिट, जो भी मैं बोल रही हूँ वो उन सब में फिल करते जाइए, ठीक है। नोट्स खुद बनाइए। तो पहला देखते हैं ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट और रेन फॉरेस्ट क्या होता है। क्लाइमेटिक कंडीशन इसकी होती है annual rainfall exceed to two fifty centimetre, क्योंकि बहुत ज़्यादा वेट, नाम ही नाम में ही वेट है तो एनुअल रेनफॉल तो ज़्यादा हो गई, तो अब वॉप टू फिफ्टी सेंटीमीटर होती है जो कि सबसे ज़्यादा है। The annual temperature is about twenty seven to twenty twenty five to twenty seven degree Celsius. The dry season is distinctly short, ठीक है, ड्राई सीजन यहाँ पे कम होता है। कैरेक्टरिस्टिक्स देखें तो evergreen due to the high heat and high humidity, the trees of this forest do not shed their leaves together, ठीक है। इसमें क्या होता है, सदाबहार जानते हैं ना हम, सदाबहार पेड़ फूल क्या होता है, जो हमेशा सालों भर, लाइक आप कभी भी देखो हरे हरे पत्ते हम हमेशा पेड़ से पेड़ पे पत्ते हरे हरे लदे ही रहेंगे, कभी वो सूखेगा नहीं। तो उस उस टाइप के पेड़ कहाँ मिलते हैं, फॉरेस्ट को क्या बोलते हैं, ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन, एवरग्रीन सदाबहार फॉरेस्ट जंगल, ठीक है, और rain forest. Vegetation is mesophytic. अच्छा, मीसोफाइटिक क्या होता है? मीसोफाइट तीन तरीके के प्लांट्स प्लांट्स पाए जाता है, हाइड्रोफाइटिक, जेरोफाइटिक और मीसोफाइटिक। ओके, चलिए मैं इसके बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ। हाइड्रोफाइटिक वो होते हैं प्लांट्स लाइक वाटर लिली और you know pondweed that grow in saturated soil, जो जिन जो बहुत ज़्यादा पानी, जो मरीन uh, क्या बोलते हैं, मरीन वेजिटेशन होता है ना, जो पानी में भी सर्वाइव कर कर सकते हैं आसानी से, उसको बोलते हैं, ठीक है, हाइड्रोफाइलिक हाइड्रोफाइटिक प्लांट्स। जेरोफाइटिक क्या होता है, जो कम पानी में भी, कम पानी में क्या, बिल्कुल ही कम, लाइक कैक्टस हो गया है ना, जो कि राजस्थान के साइड देख लीजिए वहाँ पे कैसे प्लांट्स होते हैं, वो जेरोफाइटिक होते हैं। और मीसोफाइटिक क्या होते हैं, जो ठीक ठाक, जो ज़्यादा पानी भी नहीं चाहिए उनको, कम पानी भी नहीं चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरा ही पानी में ही, समुद्र में ही डूबे हुए हैं या बिल्कुल ही डेजर्ट एरिया में, नहीं, बीच बीच वाला जो प्लांट्स होते हैं उनको बोलते हैं mesophytic. So vegetation in mesophytic plants adapted to the either too dry और not too wet type climate और सॉइल। लॉफ्टी, लॉफ्टीनेस देख लेते हैं। लॉफ्टी में क्या है, the trees often reach forty five to sixty metres in height, thick canopy. अच्छा, आप ये बना रहे हैं ना, मैं मैं जो भी बोल रही हूँ वो सारा नोट्स बनाती चाहिए, चाहे तो पॉज करके दोबारा आप चला लीजिए, लेकिन नोट्स साथ साथ बनाइए और पता है ना नोट्स में ये पॉइंट्स को देखते हुए बनाइएगा, ठीक है? अब आंसर राइटिंग भी करते हैं तो सबसे पहले जो भी ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, पहले वेजिटेशन के बारे में थोड़ा सा लिखना, फिर उसके बाद जो टॉपिक है, जैसे फॉर एग्जांपल यही आया ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट और रेन फॉरेस्ट, इसके बारे में थोड़ा सा लिखना एंड then उसमें सब पॉइंट्स बना के इन सब के बारे में लिखना जो मैं बोल रही हूँ। उसका क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है, जो कि कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा है, डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ का है, कैसे कैसे है, टिम्बर क्या मिलते हैं यहाँ पे, लाइक वुड या जो भी है, और उसके बेनिफिट्स क्या है, ठीक है। सो कहाँ पे थे हम? लॉफ्टी, हाँ। So the trees often reach 45 to 60 meters in height, thick canopy from the air. The tropical rainforest appears like a thick canopy or foliage. All plants struggle upwards for sunlight, resulting in a peculiar layer arrangement. अब जो पेड़ हैं उनको सनलाइट नहीं मिल पा रही है, ठीक है, क्योंकि वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है ना, पूरा घना जंगल है, वो हमेशा पेड़ पौधे, पेड़ पे हमेशा पत्ते लदे हुए रहते हैं, तो बहुत ही थिक होता है, थिक जंगल होता है। तो वो हमेशा अपवर्ड डायरेक्शन में बढ़ने की कोशिश करते हैं ताकि उनको सनलाइट मिले और ताकि वो अपना लाइक फोटोसिंथेसिस कर सके, मतलब फूड, अपना फूड बना सके। सो, इस प्रकार से लॉफ्टीनेस हमने ये पढ़ा कि ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट में के जो लेयर होता अरेंजमेंट होता है वो पेकुलर लेयर होता है, राइट, मतलब लंबा लंबा सीधे सीधे, ताकि सीधा जाता है वो, ताकि सनलाइट मिल सके और वो खाना बना सके। The sunlight cannot reach the ground due to the thick canopy. The undergrowth is formed mainly of bamboos, ferns, climbers, orchid, etcetera. अब डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। The western side of the Western Ghats, that is जो कि 500 से um, 1370 metres above the sea level होता है। Some regions in the Purvanchal hills, और ये अंडमान निकोबार में भी पाया जाता है और पूर्वांचल हिल्स में भी पाया जाता है, ठीक है। अब टिम्बर की बात करें तो यहाँ पे हार्डवुड मिलता है। The timber of this forest is you know fine grained, hard and durable, but hard to exploit, right. The the important the most important species of this forest are mahogany, white cedar, जामुन बहुत मिलते हैं यहाँ पे, केन्स है, बैम्बूज है, टीक है, ये सब हमको टिम्बर में पाए जाते हैं, ठीक है। सो हमने देख लिया climatic condition, characteristics, distribution, timber, benefits का क्या है, सब देख लिया। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। सेकेंड है हमारा tropical semi tropical semi evergreen forest, ठीक है। सो, इसके बारे में हम अगर देखें तो दे आर द ट्रांजिशनल, ये ट्रांजिशनल फॉरेस्ट है किन दोनों के बीच बीच में, किसके बीच में, ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, ठीक है, और Just a second and tropical deciduous forests ठीक है? तो ये एक ट्रांजिशनल फॉरेस्ट है between tropical wet evergreen forest and tropical deciduous forest they are comparatively you know drier areas compare to the tropical wet evergreen forest right climatic conditions देख लेते हैं। एनुअल रेनफॉल कितना होता है? 200 से 250 सेंटीमीटर के बीच में। मीन एनुअल टेम्परेचर होता है इसका 24 to 27 degree Celsius the dry region is not the dry season ठीक है? The dry season is not short like the tropical evergreen forest हमने पिछली बार पढ़ा था ना ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में जो सीज़न uh, होते जो होते हैं ये फॉरेस्ट ये ड्राई सीज़न में ठीक ठाक कर जाते हैं, लेकिन ये उससे भी, ये उससे उतना नहीं शॉर्ट होता है, ठीक है? ड्राई सीज़न शॉर्ट पीरियड का होता है ट्रॉपिकल में, इसमें ज़्यादा शॉर्ट नहीं होता है। The dry season is not short like tropical evergreen forest. Distribution देख लेते हैं कहाँ का होता है, असम में, ईस्टर्न हिमालय में, उड़ीसा, अंडमान, ठीक है? करेक्टरिस्टिक्स में देखते हैं, the semi evergreen forest are less dense, they are more gregarious. Gregarious का मतलब क्या होता है? लिविंग इन अ फ्लॉक और कॉलोनीज, ठीक है? मोर प्योर स्टैंड, जो सीधे सीधे जस्ट सीधे सीधे ग्रोथ होती जाती है, लाइक लंबे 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 जो ट्रीज, जैसे कि आप पीछे भी इसके पीछे देख सकते हैं, एकदम लंबे लंबे ट्रीज होते हैं, एकदम सीधे सीधे खड़े। More pure stands than the wet evergreen. These forest are characteristics characteristics by by many species. Trees usually have buttress trunks and abundant epiphytes. ठीक है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, ये लिख के आना कि बटरस ट्रंक्स होती हैं और अबेंडेंट एपिफाइट्स होती हैं। बटरस ट्रंक्स मतलब जो लाइक जो ट्रीज होती है, ट्रीज का जो रूट होता है, जो नीचे वाला जो पार्ट होता है, जब वो ज़मीन लाइक जो जो वो ग्राउंड पे होता है, तब देखना कि उसके जो ट्रंक्स होते हैं, जो रूट होता है ऊपर वाले, वो ऐसा लगता है जैसे कि स्नेक के जो पीछे वाला जो रेप्टाइल्स होते हैं उनकी तरह लगता है उसके रूट्स, ठीक है। तो उसको हम बोलते हैं buttress trunks and abundant epiphytes. Epiphytes का मतलब क्या होता है? बेल पत्थर, बेल बेल होते हैं ना, जो बेल निकलती हैं, लाइक आपने बरगद के पेड़ में देखा होगा या किसी और पेड़ में, या अब आपने कभी अगर अमेज़ोन वो देखा है या डिस्कवरी चैनल पे देखा होगा, तो उनके फॉरेस्ट में ऊपर से जो बड़े बड़े ह्यूज ट्रीज होते हैं उसके एपिफाइट्स आ रहे होते हैं, मतलब वो बेल आ रहे होते हैं, ठीक है। So trees usually have buttress trunks and abundant epiphytes. The important species हैं जो um, अच्छा इंपॉर्टेंट स्पीसीज में क्या क्या होते हैं, laurel, rosewood, mesua, thorny bamboo, और ये कहाँ कहाँ मिलता है? वेस्टर्न हिमालयज़ में, वेस्टर्न घाट्स में वाइट सिदार, चेस्टनट, चंपा, मैंगो, ये सब मिलते हैं, हिमालय रीजन से मिलते हैं। टिम्बर है वही हार्डवुड होता है, मिलता है यहाँ पे, ठीक है। सो, इस लेक्चर को हम यहीं तक करते हैं क्योंकि ये लेक्चर बहुत काफ़ी बड़ा हो चुका है। तो पहले हमने आज पढ़ा, आज हमने स्टार्ट किया है Indian Geography, जिसमें हमने पढ़ा नेचुरल vegetation of India में पहला ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट्स और रेन फॉरेस्ट, और सेकंड पढ़ा हमने ट्रॉपिकल सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट। अगले लेक्चर में हम ये आगे वाले सारे करेंगे, ठीक है। सो तब तक के लिए थैंक यू सो मच और see you you all in the next lectures of Indian Geography of natural vegetation of India. और मैं एक बात और कहना चाहती हूँ, I want to say something more that इसमें बहुत मेहनत लगती है, लाइक पीडीएफ बनाने में और खुद समझने में, पढ़ के आने में और आपको समझाने में। Okay, so the purpose of this channel is to you know provide free education and to need, so to achieve that I need support of you all, ठीक है। So please do comment, like, share and subscribe to my channel. आप अपने सजेशन दे सकते हैं कि मैं अपने कैसे और सुधारूँ या क्या इम्प्रूवमेंट करनी है मुझे, या क्या सही जा रहा है क्या नहीं जा रहा है, ठीक है। सो आपके सजेशंस बहुत मैटर करते हैं हमको, ठीक है। So thank you so much अगर आप अभी तक यहाँ पे बने हुए हैं। Thanks for watching, thank you so much.